जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel commando academy में। बहुत सारे बच्चे स्पेशली आप में से आप भी जब डेली RNING करते होंगे, अभी जिनके टेस्ट शुरू होने वाले एक तारीख से SSC GD वाले और RNING करते हैं, पाँच किलोमीटर की RNING के दौरान आपके भी शरीर में कहीं ना कहीं दर्द पक्का होता होगा, ठीक है। एक सबसे बड़ी जो समस्या रहती है कि RNING करने से पहले कुछ खाएं या ना खाएं, क्या खा के दौड़े ताकि हमारे शरीर में प्रॉब्लम नहीं होता। देखो, दो तीन जो नेसेसरी प्रॉब्लम होती है उसको आप अवॉइड भी नहीं कर पाते हो। कौन कौन सी? एक तो गला सूखना, क्योंकि लॉन्ग RNING है, आप गले से सांस लोगे लोगे और गला क्या हो जाता है, सूख जाता है, पूरा का पूरा गले से सांस लेना पड़ता है, लॉन्ग RNING है और गला सूख जाता है। दूसरा क्या होता है, साइड कोल में दर्द, जो आपकी साइड कोल है उसमें क्या होता है, दर्द होना शुरू हो जाता है। तीसरा एक पैरों में दर्द। ये कॉमन सी चीजें हैं जो होती होती है। इनमें जो सबसे ज्यादा परेशान करने वाली है ना, वो है गले, क्योंकि जो पेट का दर्द और गले में जो दर्द होता है या जो सूख जाता नहीं है, ज्यादा परेशान करता। पैरों में तो नॉर्मली इंसान क्या होता है, इतना स्ट्रोंग हो जाता है कि उस स्पीड को सहन करता रहता है और दौड़ता रहता है। लेकिन जो गला सूख जाता है, फिर पानी पिएगा, जैसे पानी पिएगा पेट में दर्द शुरू हो जाएगा। RNING करते समय क्या होता है, आपकी बॉडी का टेम्परेचर फुल हीट है, यानी गर्म है, और पानी होगा ठंडा, आपने पिया, मिक्सर किया, पेट में दर्द शुरू हो गया, दौड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इस क्या खा के हम दौड़े या कुछ खाएं या नहीं खाएं पांच किलोमीटर RNING से पहले, तो देखिए जिन भी बच्चों की RNING है स्पेशली ध्यान रखना, आप उस दिन संतरा खा सकते हो, ठीक है, और हल्का फुल्का कुछ पेट में होना भी चाहिए RNING करते समय। अगर पेट पूरा खाली है तो भी बहुत मुश्किल है, तो आप कुछ फ्रूट खा सकते हो, लेकिन आप ये बात ध्यान रखना, आप संतरा जरूर लेके जाना RNING के दौरान, ठीक है, संतरा जरूर खा लेना एक। इससे क्या होता है कि आपका जो गले, जो जीभ है, इसकी जो लार वार बनती है, जो कफ आता है RNING करते समय, वो बंद हो जाएगा, आपका गला नहीं सूखेगा जल्दी से। कई बार क्या होता है हमारा ऐसे वो गाढ़ा गाढ़ा सा आता रहता है लार, वो थूकते रहते हैं फिर बच्चे, उससे और गला परेशान हो जाता है। उसके लिए है संतरा। आप संतरा खाओगे, एक तो आपको वोमिटिंग नहीं होगी, बहुत सारे बच्चों को उल्टी हो जाती है तो एक तो वो नहीं होगी, एक आपका गला नहीं सूखेगा। तो RNING वाले दिन ये तो लेके जाना ही जाना है। इसके अलावा आप क्या खा सकते हैं, हल्के से चने खा सकते हैं, गुड़ खा सकते हैं, बादाम खा सकते हैं, काजू खा सकते हैं। RNING से पहले अगर पाँच पाँच पीस ये अगर आप खाते हो तो पेट के अंदर कुछ चला भी गया है तो दर्द नहीं करेंगे। ये हैवी भोजन नहीं करना है, खा के नहीं दौड़ना का मतलब है कि कोई भी ऐसी चीज़ नहीं खानी है जिससे कि पेट में वजन हो जाए या वजन आपको लगे या आपको आलस्य आए, ठीक है। तो इस प्रकार की चीज़ खा सकते हो, अंजीर खा सकते हो, ठीक है। अगर अंजीर मान लो उस समय आप नहीं अवेलेबल होती है तो जूस पी सकते हो कोई भी, ठीक है। और बाद में टॉयलेट करके ही RNING करना। RNING करने से पहले एक बात ध्यान रखना, पहले टॉयलेट कर लेना, कम से कम दस मिनट पंद्रह मिनट पहले वहाँ मौका दिया जाता है, वो करके ही। तो आप संतरा तो आपको RNING करने से शुरू करो ना, उससे पहले भी खा सकते हो, आधा एक घंटा पहले भी खा सकते हो, लेकिन संतरा खाना है उस दिन जिस दिन आपकी RNING है, तो उससे एक तो आपका गला नहीं सूखेगा, एक आपको वोमिटिंग नहीं होगी, ठीक है, एक जो लार बनती है वो नहीं बंद होगी। तो इससे फायदा ये होगा कि आपको प्यास कम लगेगी। एक इलेक्ट्रो करके अठारह रुपए का पैकेट आता है, ठीक है, इलेक्ट्रो करके, ये कोई नशीली चीज़ नहीं, ध्यान रखना। इलेक्ट्रो करके एक अठारह रुपये का पैकेट आता है, इसको भी आप जब संतरे का खाओ उस समय इसको भी पी सकते हो, तो इससे भी बॉडी में जो पानी की कमी आती है, गला सूखता है, वो नहीं होगा, डिहाइड्रेशन भी नहीं होगा, ठीक है। ये भी आप पहले दिन भी रात में पी सकते हो और उस दिन सुबह भी आप पी सकते हो पानी में, तो ज़्यादा बेटर रहेगा। जब आपकी RNING है उस दिन पी सकते हो, RNING स्टार्ट होने से पहले। बहुत अच्छी चीज़ है ये, आपके शरीर में एनर्जी बराबर बना के रखता है। इलेक्ट्रो करके आता है अठारह रुपये का पैकेट। अब जो साइड कोल में दर्द होता है इसका क्या करें? अगर आप इन चीज़ों को ध्यान से देखोगे और एक चीज़ अच्छे से फ्रेश होके जाना, यानी पहले दिन शाम को बढ़िया से भोजन करना, ठीक है। पहले दिन में अच्छे से भोजन, ये नहीं कि कल दौड़ आज ही भोजन ना करें, आज बहुत अच्छा भोजन करना ताकि अगले दिन आप अच्छे से फ्रेश हो सको, अच्छे से पूरा पेट खाली कर सको। पेट खाली करने के लिए अच्छा सा पानी पीजिए, जब सुबह आप फ्रेश होने जाते हो अच्छा सा पानी पीजिए और फिर फ्रेश होने जाइए। फ्रेश होकर अगर आप अच्छे से नहीं गए तो पेट में दर्द बहुत ज़्यादा होगा, तो आपको बहुत परेशानी हो जाएगी, ध्यान रखना। सौ पाँच सौ रुपये की होटल ले लेना, लेकिन फ्रेश होके जाना, नहीं तो बहुत समस्या हो जाएगी और उन समस्याओं का सामना नहीं कर पाओगे, ठीक है। बाद में ये अंगूठे दाबते रहोगे लेकिन दर्द बंद नहीं होगा। अगर आपके साइड कोल में दर्द होता है, वैसे आप ये अंगूठा इस प्रकार से दबा के और दौड़ सकते हो, लेकिन फिर भी अगर आपका पेट खाली नहीं होगा तो दर्द बंद नहीं होगा, इसलिए फ्रेश बहुत अच्छे से होना है, ठीक है। हो सके हल्का गर्म पानी कर लेना, कहीं पे मिल जाए, और फिर पानी पी के फिर फ्रेश होकर जाना, पूरा पेट सफा, हर रोग दफा, ठीक है। पैरों में दर्द, पैरों के दर्द के लिए क्या करें? देखिए बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं सर पेन किलर ले ले क्या? पेन किलर आप एक दिन पहले ले सकते हो लाडले, उस दिन मत लेना, नहीं तो चक्कर आ जाएंगे RNING करते समय। ऐसी गलती कभी मत करना कि आप उस दिन पेन किलर ले लो, नहीं, पेन किलर आप पहले दिन ले सकते हो, जैसे एक दिन पहले आज ले सकते हो, कल RNING है तो, ठीक है। उस दिन कुछ भी मत लेना, सिर्फ ओमनी जेल लगा के और उसकी हल्के से छोड़ देना, तो थोड़ा बहुत दर्द कम हो जाएगा। या RNING करते समय भी आप ओमनी जेल लगा के फिर दौड़ सकते हो। गर्म पट्टी मत बांध लेना, पट्टी बांध के नहीं दौड़ पाओगे, ना ही पहले दिन पट्टी बांध लेना। गर्म पट्टी की एक अवधि होती है, कम से कम तीस मिनट के बाद में उसको हटा देना चाहिए। पैर पे कहीं पे भी आपने बांट रखी है, आपको क्या करना, ओमनी जेल करके एक ट्यूब आती है वो लगा लेना जहाँ दर्द होता है, ठीक है, और उसको लगा के दौड़िए, बाकी सब बेड़ा पार हो जाएगा, ठीक है लाडलो। जय हिंद, जय भारत।